सीरियल मन अति सुंदर में यहाँ पे पूछती है सुजाता कि ये बताओ कि तुम सच में प्रेग्नेंट हो या बहाना कर रही हो तो चिल्ला देती है, कहती है, आपने तो मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। यहाँ दिव्यम की जब सुबह नींद खुलती है तो बाहर रानी और उसके भाई होते हैं, लेकर आते हैं चाकू दिखाकर गोलू और राधिका को कहते हैं, चलो रानी आज से इसी कमरे में रहेगी, उसे पालकी में रख कर ले आते हैं और कहते हैं कि अब यहीं रहेगी, कहीं नहीं जाएगी। दिव्यम बाहर जाने वाला होता है तो उसे अंदर ही बंद कर देते हैं, कहते हैं, तुम कहीं नहीं जाओगे, इसी कमरे में नज़र बंद रहोगे और जो मेरी बहन कहेगी वही करोगे और जाओ यहाँ से। राधिका और गोलू दोनों को भगा देते हैं। राधिका को बुलाती है रानी और कहती है, अब ये बिस्तर मेरा है। और राधिका कहती है, भोलेनाथ सबके हैं, वह न्याय ज़रूर करेंगे। यहाँ दिव्यम आता है तो परेशान है और फेंक कर मारते हैं कुछ रानी के भाई तो दिव्यम को लगते लगते बचती है और दिव्यम उनसे लड़ाई झगड़ा करने लगता है, कहता है, चलो मेरी बात मानो। तो हाथ जोड़ती है रानी की कुछ मत करो तो बंदूक दिखाने लगते हैं, दादी भी मना करती हैं तो नहीं मानते और बैठ जाते हैं खाना खाने के लिए, कहते हैं, चलो रानी को खाना तुम खिलाओगी। कुर्सी खिसकाती है उसके लिए और खाना खाने बैठ जाते हैं। रानी कहती है अपने भाइयों से कि जाओ पानी लेकर आओ, जब तक पानी लेकर आते हैं और खाना परसती है राधिका तो रानी उसमें चुपचाप से मिर्ची मिला देती है बहुत सारी और फिर एक चम्मच खाती है, कहती है कि अरे इसमें तो बहुत तेज़ मिर्ची है, यह मेरे बच्चे को नुकसान पहुंचाने वाली है। तो उसके भाई सोचते हैं कि सच में ये राधिका ने किया है, उसे पकड़ कर लाते हैं और कहते हैं, अब ये खाना तुम खाओगी मिर्ची वाला, अगर नहीं खाई तो दादी और तुम्हारे अपाहिज पिताजी को खिला दूँगा। राधिका मान जाती है और ज़बरदस्ती चाकू रखकर गले पर और खाना खिलाते हैं मिर्ची वाला। राधिका को बहुत तकलीफ़ होती है, उसे पानी भी नहीं देते मांगने पर, पूरा नीचे फेंक देते हैं। वह झटपटा जाती है और उसके बहुत आँसू आते हैं, लेकिन नहीं मानते हैं। यहाँ ढूंढती है जाकर पानी तो नल में भी पानी नहीं होता, बर्फ़ ढूंढती है तो बर्फ़ भी नहीं मिलता। और फिर पूरे किचन में फ्रिज खोलकर दूध ढूंढती है। दूध पहले ही फेंक आई है रानी ताकि पीकर अपनी जलन ठीक ना कर सके राधिका। और यहाँ पर राधिका बहुत परेशान है कि क्या खा लूँ, तभी आ जाता है दिव्यम और कहता है मत खाओ बर्फ़, चलो मेरे साथ। और उसके लिए रसगुल्ले लेकर आया है और उसे रसगुल्ले खिलाता है, कहता है खा लो, चुप हो जाओ, रो मत, तुम्हें मेरे लिए इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वह कहती है नहीं, अगर मैं नहीं मानती तो वह दादी और पिताजी को खिला देते।